Hello everyone, I welcome you all on my channel Commerce Hurricanes. जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि हम marketing mix का टॉपिक कर रहे हैं, जिससे रिलेटेड मैं टू वीडियोस ऑलरेडी बना चुकी हूं एंड I hope आप वो देख भी चुके हैं। उसमें एक वीडियो में मैंने आपसे पूछा था कि ताजमहल प्रोडक्ट है या सर्विस, ठीक है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि ताजमहल प्रोडक्ट है। अब आप कहेंगे कैसे, हम तो उसे खरीद नहीं सकते, ठीक है। तो मैं आपका ये डाउट क्लियर करती हूँ। देखिए, हमने प्रोडक्ट की डेफिनेशन में पढ़ा था कि प्रोडक्ट का मतलब है anything which can satisfy your need, right. तो सपोज करते हैं कि इस टाइम मेरी नीड हो रही है कि मैं एक हिस्टोरिकल प्लेस देखूं जिसे देखकर मुझे शांति मिले, मुझे खुशी मिले और मुझे पुराने टाइम के आर्टिस्ट की कलाकारी देखने का मौका मिले। तो सपोज करते हैं मैं ताजमहल देखने जाती हूँ और मुझे ये सारी चीज़ें वहाँ मिलती हैं, हिस्टोरिकल प्लेस है, मुझे शांति मिलती है और अच्छी आर्टिस्टिक चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो इससे मेरी नीड सेटिस्फाई हुई, तो वो क्या हुआ, प्रोडक्ट हुआ। क्लियर है? तो अब हम आगे चलते हैं, marketing mix को कंटिन्यू करते हैं। हमने marketing mix में प्रोडक्ट मिक्स ऑलरेडी कर लिया है, ठीक है। देखिए, मैं आपको एक बात बताना भूल गई थी कि marketing mix को हम फोर पीज के नाम से भी जानते हैं। फोर पीज मतलब चार बार P, product, price, promotion and place, ठीक है। This we have done earlier. So today we will discuss about price mix. So let's start. देखिए, मिक्स मैंने आपको बताया था कि क्या होता है। मिक्स का मतलब होता है कि जब हम बहुत सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन कर लेते हैं, तो यहाँ पर मिक्स का मतलब क्या होगा। देखिए बेटा, यहाँ पर मिक्स का मतलब होगा कि आपने प्रोडक्ट की प्राइस को determine करते टाइम, यानी कि प्रोडक्ट की प्राइस को फिक्स करते टाइम किन किन बातों का ध्यान रखा, या ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से आपके प्रोडक्ट की प्राइस को अफेक्ट होना पड़ा, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिनकी वजह से, यानी जिनके मिक्सचर की वजह से आपके प्रोडक्ट का प्राइस अफेक्ट होता है। So let's start. First is product cost. नाम से ही पता चल रहा है, प्रोडक्ट कॉस्ट मतलब प्रोडक्ट को बनाने में आने वाला खर्चा, ठीक है। सपोज करते हैं कि मैंने एक नया प्रोडक्ट बनाया है जिसको बनाने में मुझे एक्सपेंस लगते हैं 200 पर कॉपी। कोई एक चीज़ बनाया मैंने, उसके लिए मुझे 200 रुपीज़ का खर्चा आ रहा है। तो आप ही बताइए, क्या मैं अपने प्रोडक्ट का प्राइस 200 से कम रख सकती हूँ? नहीं ना, क्योंकि अगर मेरी कॉस्ट ही मैं कवर नहीं कर पा रही हूँ तो बिजनेस करने का फायदा क्या हुआ, ठीक है। तो इसका मतलब है कि मुझे जो प्राइस है वो 200 से ऊपर ही रखना है। अगर मैं 200 रखती हूँ तो भी कोई फायदा नहीं है क्योंकि मुझे कोई प्रॉफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आपके प्रोडक्ट की कॉस्ट ही determine करती है कि प्राइस कितना होगा, मिनिमम कितना होगा। ये तो मिनिमम हो गया कि 200 से ऊपर ही जाना है जी, 200 से नीचे तो हम जा ही नहीं सकते। क्लियर हो गया? पॉइंट नंबर टू कहता है यूटिलिटी एंड डिमांड।
यूटिलिटी का मतलब होता है कि जो प्रोडक्ट आप यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर कितनी सेटिस्फेक्शन पावर है। अगर आप अपने प्रोडक्ट से कस्टमर्स को फुल्ली सेटिस्फाई कर सकते हो तो ऑब्वियसली आपके प्रोडक्ट के लिए जो भी प्राइस होगा कस्टमर देने के लिए तैयार रहेगा हमेशा, ठीक है। एंड डिमांड का मतलब वो बन जाता है कि आपकी मार्केट में डिमांड कितनी है। अगर आपके प्रोडक्ट की डिमांड हाई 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 जा रही है तो आप प्राइसेस भी अपने मनचाहे रेट पर ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके प्रोडक्ट की डिमांड ही नहीं है तो आप प्राइसेस भी हाई नहीं रख सकते। क्लियर हुआ? नेक्स्ट आता है हमारा extent of competition in the market, मतलब कि मार्केट में कंपटीशन कितना है। देखिए, अगर मैं अपने मार्केट में प्रोडक्ट को लॉन्च करना चाहती हूँ या प्रोडक्ट को बेचना चाहती हूँ तो मुझे अपने कॉम्पिटिटर्स का भी ध्यान रखना होगा, क्योंकि अगर मेरे प्रोडक्ट का प्राइस कॉम्पिटिटर के प्राइस से बहुत ज़्यादा होगा तो मेरे प्रोडक्ट को कोई खरीदेगा क्या? नहीं खरीदेगा, ठीक है। वो सोचेंगे कि जब हमें सेम चीज़ सेम रेट पर कहीं किसी और ब्रांड की है बट मिल रही है तो हम इसको क्यों खरीदें। या तो मेरे प्रोडक्ट में कोई ऐसी चीज़ हो जो किसी के पास नहीं है, फिर तो वो मेरे प्रोडक्ट को खरीद लेंगे। लेकिन अगर वही चीज़ मैं दे रही हूँ और वही चीज़ कोई और भी प्रोवाइड कर रहा है तो वो ज़्यादा पैसे क्यों देगा? नहीं देगा ना। तो इसका मतलब यहाँ पर हम कंपटीशन को फोकस करते हैं। जैसे कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में मैंने क्या देखा था कि दो सौ रुपये तो मेरा मिनिमम प्राइस होना चाहिए, ठीक है। और सपोज करते हैं मैं अपने प्रोडक्ट का प्राइस रखना चाहती हूँ टू हंड्रेड, टू फिफ्टी, ठीक है, मगर मेरे कॉम्पिटिटर्स जितने भी हैं मार्केट में वो टू ट्वेंटी के अराउंड ही प्राइस रख रहे हैं, तो मुझे भी अपना प्राइस टू ट्वेंटी के अराउंड करना पड़ेगा, क्योंकि टू फिफ्टी पे कोई भी मेरा प्रोडक्ट नहीं खरीदेगा। बात समझ आई? नेक्स्ट पॉइंट आता है गवर्नमेंट एंड लीगल रेगुलेशंस। देखिए, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं ना जिनका प्राइस गवर्नमेंट ही फिक्स कर देती है। अब अगर गवर्नमेंट ने प्रोडक्ट का प्राइस फिक्स कर दिया तो आप उस प्राइस से ऊपर का प्राइस रख ही नहीं सकते अपने प्रोडक्ट के लिए, किसी भी हालत में नहीं रख सकते। जैसे कि अभी लॉकडाउन हुआ था तो लॉकडाउन में गवर्नमेंट ने बोला था कि सैनिटाइज़र का रेट मिनिमम इतना होना चाहिए, इससे ऊपर सैनिटाइज़र का रेट नहीं हो सकता, ठीक है। फिर उसके बाद असेंशियल प्रोडक्ट जैसे सब्जी, फ्रूट वगैरह, इनके प्राइसेस भी हाई नहीं, इनके प्राइसेस भी फिक्स कर दिए गए थे कि हाई नहीं जाने चाहिए। तो जब गवर्नमेंट ने ही फिक्स कर दिया तो हम चाहकर भी रेट को बढ़ा नहीं सकते, ठीक है। तो ये भी हमारे प्राइस को अफेक्ट करता है। नेक्स्ट आता है प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव्स, यानी कि आप प्राइस जो रख रहे हैं ना अपने प्रोडक्ट का, वो किस ऑब्जेक्टिव के साथ रख रहे हैं। देखिए, टू टाइप्स के ऑब्जेक्टिव होते हैं बेसिकली। पहला है कि प्रॉफिट अर्न होना चाहिए मुझे ज़्यादा से ज़्यादा, और दूसरा है कि मैं सोशल ऑब्जेक्टिव्स कर रही हूँ, मतलब मैं सोसाइटी के बारे में सोच रही हूँ। वैसे बिजनेस में आपने थ्री टाइप्स के ऑब्जेक्टिव पढ़े हैं, बट यहाँ पर हम टू लेकर चलते हैं।
तो मुझे एक बात बताइए, अगर मेरा ऑब्जेक्टिव है सोसाइटी को सर्व करना, तो मैं प्राइसेस क्या रखूँगी? कम रखूँगी ना। जैसे लॉकडाउन में आपने सुना ही होगा कितने होटल और ढाबे ऐसे थे जो टेन रुपीज़ में फुल प्लेट खाना दे रहे थे। क्यों दे रहे थे? क्योंकि वो सोशल ऑब्जेक्टिव को फुलफिल कर रहे थे, वो पैसा नहीं कमाना चाहते थे, इसीलिए प्राइसेस भी ज़्यादा नहीं रखे। लेकिन अगर मेरा मोटिव है प्रॉफिट कमाना, तो obviously my price will be higher, correct. Next है मार्केटिंग मेथड यूज्ड। देखिए, मार्केटिंग करने का मतलब है अपने प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर को इन्फॉर्म करना और उसको अट्रैक्ट करना कि वो मेरा प्रोडक्ट खरीद ले, ठीक है। तो उसके लिए मैं बहुत सारी एडवर्टीजमेंट्स करूंगी, सेल्स promotion tools यूज़ करूंगी, या फिर मैं हो सकता है किसी को मिडल मैन जो होगा बीच में उसको मैं कमीशन पे करूंगी। तो जब मैं ये सारे खर्चे करूंगी तो क्या ये खर्चे मैं अपनी पॉकेट से दूंगी? नहीं ना। अरे हम तो यहाँ बिजनेस करने बैठे हैं, नुकसान करने थोड़ी ना बैठे हैं। हम अपनी पॉकेट से पैसा क्यों दें? हम तो कस्टमर की पॉकेट से पैसा निकालेंगे। तो क्या करेंगे आप, अपने प्राइस में उन सभी कॉस्ट को ऐड कर दोगे, ठीक है। जब वो प्राइस प्लस वो सभी कॉस्ट ऐड हो जाएंगी, उसके बाद आप अपना थोड़ा सा प्रॉफिट मार्जिन भी रखोगे और फिर जो फाइनली आंसर आपका आएगा वो होगा आपका प्रोडक्ट का प्राइस। क्लियर है? तो जितने ज़्यादा मार्केटिंग मेथड्स आप यूज़ करोगे, प्रोडक्ट का प्राइस उतना ही हाई जाएगा। और अगर आप कम करते हैं मार्केटिंग, एडवर्टीजमेंट कम करते हैं, तो ऑब्वियसली खर्चा कम आएगा और प्राइसेस भी आप कम रख सकते हैं। क्लियर है? तो ये सारे फैक्टर्स थे जो आपके price mix को अफेक्ट करते थे। नेक्स्ट हम मूव करते हैं अपने promotion mix पर। promotion mix का मतलब क्या होता है कि अपने प्रोडक्ट को जब आपने मार्केट में उतारा, तो मार्केट में उतारने के बाद आपने ऐसे क्या-क्या हथियार यूज़ किए, क्या-क्या टूल्स आपने यूज़ किए कि जिससे कि आपके प्रोडक्ट की सेल्स अप चली गई, ठीक है। हर कोई इंसान अपनी सेल्स बढ़ाना चाहता है, तो आपने क्या-क्या यूज़ किया, लेट्स सी. सबसे पहले जी आपने एडवर्टाइजिंग कर दी अपने प्रोडक्ट की, जो बहुत ईजी है और हर कोई करता है, ठीक है। कोई भी नया चीज़ है या नई चीज़ लॉन्च करनी है आपने, तो आप प्रोडक्ट की ऐड कर देते हो, ठीक है। न्यूज़पेपर में करते हो, मैगजीन्स में कर देते हो, टीवी में करते हो, रेडियो में, जहाँ जहाँ भी, इवन आजकल तो वेबसाइट्स पर भी होने लगा है ई पब्लिशिंग, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये सारी चीज़ें एडवर्टाइजिंग है, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा पर्सनल सेलिंग। देखिए, पर्सनल सेलिंग का मतलब आप अपने प्रोडक्ट की प्रमोशन के लिए एडवर्टाइजमेंट के साथ साथ पर्सनल सेलिंग भी यूज़ करना चाहते हैं, यानी कि आप डोर टू डोर कस्टमर के घर जाते हैं, उसे अपना प्रोडक्ट दिखाते हैं, उसे अट्रैक्ट करते हैं, उसे अपनी बातों में उलझाते हैं कि वो हमारा प्रोडक्ट परचेज कर ले। बेस्ट एग्जाम्पल है आपकी लाइफ में सभी के घर पे सेल्समैन सेल्स गर्ल्स आती हैं, जिनको देखकर आप क्या करते हैं, दरवाज़ा बंद कर देते हो, खोलते भी नहीं हो। एक पर्सन जिसके बगल में बड़ा सा झोला है ना, दरवाज़ा तक नहीं खोलते आप लोग। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि अगर प्रोडक्ट दिखाने लगा तो कुछ ना कुछ बेच के ही जाएगा, ठीक है ना। तो वही चीज़ है यहाँ पर कि आपने क्या किया, एडवर्टाइजिंग तो की ही की, साथ में आपने क्या किया, अपने प्रोडक्ट की पर्सनल सेलिंग भी कर दी, यानी डोर टू डोर जाकर कस्टमर को प्रोडक्ट दिखाया और उसे अट्रैक्ट करने की कोशिश की। नेक्स्ट आता है पब्लिसिटी। पब्लिसिटी का मतलब क्या होता है कि जब आपके प्रोडक्ट के बारे में ना न्यूज़ में आने लग जाता है, ठीक है, बड़े-बड़े जर्नल्स में, बड़ी-बड़ी मैगजीन्स में, न्यूज़ में अपने आप से छपने लगता है। देखिए आपने इसके लिए कोई पैसा नहीं दिया, ठीक है, अगर आपकी न्यूज़ में इंफॉर्मेशन आ रही है प्रोडक्ट से रिगार्डिंग तो आपने उसके लिए कोई पैसा नहीं दिया। अगर आपने उस चीज़ के लिए पैसा दे दिया होता तो वो एडवर्टाइजिंग बन जाता। इन दोनों में यही डिफरेंस है, बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं। एडवर्टाइजिंग में you have to pay the money but publicity is totally free, ठीक है। तो अब पब्लिसिटी आपके लिए पॉजिटिव भी हो सकती है, पब्लिसिटी आपके लिए नेगेटिव भी हो सकती है। न्यूज़ में आपके प्रोडक्ट के बारे में अगर गलत दिखा दिया तो नेगेटिव पब्लिसिटी, जैसे मैगी के बारे में था कि मैगी में लेड पाया गया है जिसकी वजह से मैगी को बैन करने की नौबत आई, क्यों? क्योंकि इसकी नेगेटिव पब्लिसिटी हुई थी। क्लियर है? और पॉजिटिव, जैसे आप देखते हो कि मूवीज़ में हम कहते हैं ना कि किसी भी मूवी, जैसे पद्मावत मूवी आई थी, उसके टाइम पर बहुत सारे तोड़-फोड़ हुई थी, सिनेमा हॉल्स में आग वगैरह लगाई थी, क्यों? क्योंकि उसको वो लॉन्च नहीं होने दे रहे थे। और ये क्या थी फिल्म की? नेगेटिव पब्लिसिटी थी। क्लियर हो गया? तो पब्लिसिटी में और इसमें क्या डिफरेंस है? नेक्स्ट आता है हमारा सेल्स प्रमोशन। नाम से ही पता लग रहा है, कुछ ऐसे टूल्स जिनसे आपने अपनी सेल्स को प्रमोट कर दिया। प्रमोट का मतलब बढ़ा दिया, अचानक से आपकी सेल्स दुगनी तिगनी हो जाती हैं, बढ़ जाती हैं, तो उसे हम सेल्स प्रमोशन कहते हैं। अब आप कहोगे ये कैसे पॉसिबल है कि अचानक से हमारी सेल्स बढ़ जाए? यस, पॉसिबल है। जैसे कि आपने देखा होगा buy one get one free, तो आप क्या देखते हो, अच्छा एक ही चीज़ के कॉस्ट में मुझे दो दो प्रोडक्ट मिल रहे हैं तो मैं ले लेता हूँ, ठीक है। या फिर आता है कि twenty fifty percent extra free, एक प्रोडक्ट अगर 200 ग्राम का है उसके ऊपर 50% एक्स्ट्रा फ्री मिल रहा है आपको, यानी 400 ग्राम, पैसे देने पड़ रहे हैं 200 ग्राम के, तो वो भी तो एक स्टंट है आपको उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए मजबूर करने का। तो इस तरह के जो स्टंट्स होते हैं उसे हम सेल्स प्रमोशन कहते हैं। क्लियर हुआ? तो ये सारे टूल्स हैं जिनके थ्रू आप क्या कर सकते हो, प्रमोशन कर सकते हो प्रोडक्ट की, और इन सबको कॉम्बाइन में आप यूज करते हो। मतलब कि एक जो सेलर है ना, वो सिर्फ इस पर फोकस नहीं करता या वो सिर्फ इस पर फोकस नहीं करता, वो चारों पे फोकस करता है, कॉम्बिनेशन में इनको यूज़ करता है, इसीलिए ये promotion mix होते हैं। अब मैंने कई बार सुना है बच्चे कहते हैं कि मैम पॉइंट्स इतने सारे हो जाते हैं, याद तो रहता नहीं है। तो बहुत ही आसान से छोटा सा देखिए, ए पी एस पी आपको याद रखना है, आंध्र प्रदेश का एस पी ऑफिसर हो गया याद, A P S P Andhra Pradesh का एस पी, ठीक है, ऑफिसर। तो अब ये हमारे थ्री हो गए टोटल प्रोडक्ट हमने किया था, प्रमोशन प्राइस हो गया, प्रमोशन हो गया। Next we will do about the place mix.
Let's move towards the place mix. देखिए place mix का मतलब क्या है कि आपने जो प्रोडक्ट कस्टमर बनाया है वो कस्टमर तक कैसे पहुंचाया जाए, किन किन चीज़ों का इन्वॉल्वमेंट हुआ, कॉम्बिनेशन हुआ जिससे कि आपका प्रोडक्ट कस्टमर तक पहुंचा। ठीक है, क्योंकि प्रोडक्ट जो है वो एक जगह पर बनाया जाता है, लेकिन आपने देखा होगा वो राइट टाइम पर राइट प्लेस पर पहुंच जाता है, फिर वो चाहे इंडिया में हो चाहे इंडिया के बाहर। ये कैसे हो पाता है? थ्रू दिस. ठीक है, इसमें दो चीज़ें होती हैं, channel of distribution and second is physical distribution. We will discuss about one by one. First of all, channel of distribution. इसका मतलब होता है कि जब आप प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुंचा रहे हो तो किस चैनल से आपने पहुंचाया। चैनल का मतलब बीच में किन किन पार्टीज का आपने इन्वॉल्वमेंट रखा। ठीक है, तो हम बेसिकली इसमें टू टाइप्स लेकर चलते हैं। पहला है direct channel and second is indirect channel. Direct channel का मतलब नाम से ही पता चल रहा है, ये वो चैनल है या वो जरिया है जहां पर जो प्रोडक्ट बनाया गया है वो कस्टमर के पास डायरेक्टली पहुंच जाता है। ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हैं मैन्युफैक्चरर ने प्रोडक्ट बनाया और बीच में इन सभी मिडल मैन को इग्नोर करता हुआ वो डायरेक्ट कहाँ पहुंचा, कस्टमर तक। ठीक है, सीधा ही कंज्यूमर को प्रोडक्ट पहुंचा दिया। ये ज़्यादातर होता है टेक्निकल प्रोडक्ट्स के साथ, जैसे कि आपने कोई टेक्निकल प्रोडक्ट खरीदा है, हैवी मशीन खरीदी है कंपनी के लिए, और वो मैन्युफैक्चरर क्या करता है, खुद का अपना एजेंट भेजता है मशीन के साथ, वो मशीन इंस्टॉल करता है, आपको मशीन चलानी सिखाता है, सारा काम करता है, बीच में किसी का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता। ठीक है, नेक्स्ट आता है indirect channel. As the name suggest, indirect means the product goes to the customer indirectly. जैसे कि आपने क्या किया, जब आप बीच में एक पार्टी का इन्वॉल्वमेंट रखोगे तो वो होगा वन लेवल चैनल, यानी कि मैन्युफैक्चरर ने जब प्रोडक्ट बनाया और कस्टमर तक पहुंचाया तो बीच, बीच में उसने एक पार्टी को रखा। जैसे कि मैन्युफैक्चरर ने बनाया और आप देख सकते हो कि उसने कस्टमर से ठीक एक पहले किसको रख लिया, रिटेलर को। रिटेलर को सामान बेचा और आगे रिटेलर ने सामान बेचा किसको, कंज्यूमर को। ठीक है, ये ज़्यादातर फास्ट मूविंग गुड्स के लिए यूज होता है। नेक्स्ट आता है हमारा two level channel. Two level channel का मतलब कि ये ऐसा चैनल है जहां पर कस्टमर और मैन्युफैक्चरर के बीच में टू पार्टीज इन्वॉल्व होंगी। जैसे कि मैन्युफैक्चरर ने प्रोडक्ट बनाया, as you can see that बीच में कस्टम कंज्यूमर से ठीक दो पह-, पार्टीज पहले, पहले इसने क्या किया, मैन्युफैक्चरर ने होलसेलर को बेचा, होलसेलर ने फिर रिटेलर को बेचा एंड then retailer ने कंज्यूमर को बेचा। ये टू पार्टीज इन्वॉल्व हो गई हैं। ठीक है, तो ये आता है हमारा ज़्यादातर डेली प्रोडक्ट्स में, जैसे आपने देखा होगा क्लोथ्स में, शूज़ में, ठीक है, दालें वगैरह आप खरीदते हैं तो ये सारे होलसेलर होते हैं। होलसेलर से सामान रिटेलर लाता है, जो आपकी गली मोहल्ले में होती है छोटी मोटी दुकानें, उसे हम रिटेलर कहते हैं। ठीक है, और उसके बाद रिटेलर से आप खरीद कर लेकर आते हैं।
नेक्स्ट आता है हमारा three level channel. Three level channel का मतलब है कि इस लेवल ऑफ चैनल्स में थ्री पार्टी इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है। जैसे कि पहले मैन्युफैक्चरर ने एजेंट को बेचा, एजेंट ने होलसेलर को सामान बेचा, फिर होलसेलर से रिटेलर खरीद कर लाया और रिटेलर से कंज्यूमर ने प्रोडक्ट ले लिया। अब आप देख सकते हैं one two three, three parties are involve here, that is why it is three level channel, ठीक है। इजी है। कहने का मतलब क्या है कि हम जब प्रोडक्ट कस्टमर तक पहुंचाते हैं ना, तो किन किन पार्टीज के इन्वॉल्वमेंट से पहुंचाते हैं, और ये मैन्युफैक्चरर की मर्जी होती है कि वो कोई भी चैनल यूज कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा फिजिकल distribution. फिजिकल distribution का मतलब कि आपने प्रोडक्ट बना लिया, प्रोडक्ट बना के आपने बेच भी दिया, कस्टमर तक पहुंचा भी दिया, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कोई प्रोडक्ट हम ऐसा बनाते हैं जो ऑफ सीजन है, मीन्स अभी समर्स चल रही हैं और मेरा जो बिजनेस है वो है वुलन क्लोथ्स का, ठीक है। तो क्या मैं विंटर्स आने का वेट करूंगी? नहीं, मैं तो समर्स में ही प्रोडक्शन करना स्टार्ट कर दूंगी और उसको स्टोर करने लगूंगी, और जब टाइम आएगा विंटर्स का तब मैं उस सामान को मार्केट में निकालूंगी। तो ये चीज़ें जिसने मुझे प्रोवाइड करी है, जो फैसिलिटी मुझे दी है, इस फैसिलिटी को हम फिजिकल distribution की फैसिलिटी कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या-क्या इन्वॉल्व होता है? सबसे पहला ऑर्डर प्रोसेसिंग। ऑर्डर प्रोसेसिंग का मतलब आपने प्रोडक्ट के लिए आज ऑर्डर दे दिया, ठीक है, और उसके बाद आप क्या करोगे कि कुछ दिनों के बाद आपका प्रोडक्ट आपके पास पहुंचेगा और आप उसकी पेमेंट कर दोगे, ठीक है। और कई बार ऐसा भी होता है कि कई कंपनीज क्या करती हैं, अपनी कंपनी के अंदर जब वो रॉ मटेरियल खरीद कर लाती हैं ना, तो उस रॉ मटेरियल का कुछ स्टॉक वो सेव करके रखती हैं, ठीक है। मतलब कि वो बिल्कुल ऐसा नहीं होता कि रॉ मटेरियल मंगाया और सारा का सारा रॉ मटेरियल खरीद खर्च कर दिया प्रोडक्शन में, ऐसा नहीं होता। कुछ रॉ मटेरियल वो सेव करके रखती हैं ताकि अगर इमरजेंसी हो जाए और हमें रॉ मटेरियल प्रोवाइड ना हो पाए तो वो जो स्टोर किया हुआ रॉ मटेरियल है ना, हम उसका इस्तेमाल कर सके प्रोडक्शन में, ठीक है। तो जैसे ही आपका वो जो, अ, प्रोडक्शन का, सॉरी, आपका जो रॉ मटेरियल का लेवल है जो आपने स्टोर करके रखा है, जैसे ही वो कम होना स्टार्ट होता है, आप नेक्स्ट रॉ मटेरियल के लिए ऑर्डर दे देते हो, फिर से आपका स्टोर भर जाता है, फिर जब धीरे धीरे कम होने लगता है फिर से ऑर्डर प्रोसेस कर देते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें एक टेक्निक, टेक्निक्स हैं ये जो आप बीकॉम में जाके पढ़ेंगे। अभी आपके सिलेबस में इतना वास्ट नहीं है और अब मैं इस वीडियो में कराऊंगी तो वीडियो लंबी हो जाएगी। तो ये होता है हमारा ऑर्डर प्रोसेसिंग, जिसमें हम टाइम टू टाइम ऑर्डर्स देते हैं। नेक्स्ट आता है ट्रांसपोर्टेशन। अब देखिए जो प्रोडक्ट इंडिया में बन रहा है वो ऑल ओवर वर्ल्ड बिकता है। कैसे बिकता है? Through transportation. इवन इंडिया के अंदर भी एक प्रोडक्ट एक स्टेट में बन रहा है लेकिन वो पूरे कंट्री के अंदर घूम रहा है। क्यों घूम पा रहा है? क्योंकि हम ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो ट्रांसपोर्टेशन है जो हमारे प्रोडक्ट को पहुंचाता है टाइम पर।
नेक्स्ट आता है वेयर हाउसिंग। वेयर हाउसिंग का मतलब होता है कि एक ऐसा हाउस जहां पर आप प्रोडक्ट को स्टोर करके रख लेते हो। आप सभी ने देखा होगा, आप मैरिजेस में जाते हो, ठीक है, मैरिजेस में अगर विंटर की मैरिज है ना, उसमें भी आपको वाटरमेलन यानी कि तरबूज खाने को मिलता है। कैसे? वाटरमेलन तो समर फ्रूट है, फिर वो वहां कैसे मिल जाता है आपको, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब आपकी वो चीज़ बनी होगी, मैंगो शेक भी आपको देखिए पूरा साल मिलता है, माजा भी आपको पूरा साल मिलती है, क्योंकि जब वो प्रोडक्ट बनता है ना, मतलब जब वो उगता है, क्रॉप्स उगती हैं उनकी, उनको पेड़ों से तोड़कर उनको स्टोर करके रख लिया जाता है, ताकि जब भी उसकी ज़रूरत पड़े थ्रू आउट द ईयर हम उस स्टोरेज में से उसको यूज़ कर सकें। तो जिस जगह आपने उसको स्टोर करके रखा है उस जगह को हम वेयर हाउसिंग कहते हैं, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा पोटैटोज, अनियंस, गेहूं, ये सारी चीज़ें स्टोर करके रखी जाती हैं और सारा साल इसको हम कंज्यूम कर लेते हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट आता है हमारा इन्वेंट्री कंट्रोल। इन्वेंट्री कंट्रोल का मतलब होता है कि हमारा जो स्टोर हमने बना के रखा है वो कभी भी ऐसा ना हो कि ज़ीरो हो जाए, क्योंकि अगर स्टॉक ज़ीरो हो गया और कस्टमर ने आपसे अर्जेंटली डिमांड कर ली तो आप उसको प्रोडक्ट नहीं पहुंचा पाओगे, ठीक है। तो इन्वेंट्री कंट्रोल का मतलब, इन्वेंट्री मीन्स स्टॉक, स्टॉक को कंट्रोल करना है, यानी कि कम से कम मिनिमम स्टॉक आपके पास होना चाहिए, हर वक्त होना चाहिए, ताकि जब भी कस्टमर आपके पास डिमांड करे आप उसको वो चीज़ प्रोवाइड कर सको। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनसे कि टाइम पर और सही जगह पर हम प्रोडक्ट को पहुंचा पाते हैं। ये लोग वो हैं जो सामान को पहुंचाने में मदद करते हैं। क्लियर हो गया आपको? तो आई थिंक आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और आपका कोई भी डाउट हो अगर इस वीडियो से या इस टॉपिक से रिलेटेड, प्लीज़ COMMENT बॉक्स में COMMENT ज़रूर करना। और आप मुझे ये भी सजेस्ट कर सकते हैं कि मैं और किन किन टॉपिक्स पर वीडियोस लेकर आऊँ, ठीक है। एंड अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है, आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को SBSCRIBE कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक शेयर COMMENT कीजिए। एंड थैंक यू.